Nilanjan News में आपका स्वागत है। गुजरात विधानसभा चुनाव से पहले कांग्रेस ने बड़ा दांव खेला है। कांग्रेस ने BJP के खिलाफ मिलकर चुनाव लड़ने के लिए पाटीदार नेता हार्दिक समेत दूसरे युवा नेताओं को साथ आने का न्योता दिया है। साथ ही BJP विरोधी ध्रुवों को आने का निमंत्रण दिया है। गुजरात कांग्रेस अध्यक्ष भरत सिंह सोलंकी ने सार्वजनिक तौर पर BJP विरोधी नेताओं को ये न्योता भेजा है। सोलंकी ने जनता दल यूनाइटेड के नेता छोटू भाई वसावा को भी साथ आने का निमंत्रण भेजा है। वसावा वही नेता हैं जिन्होंने पार्टी लाइन के खिलाफ जाकर राज्यसभा चुनाव में कांग्रेस उम्मीदवार अहमद पटेल को वोट देने का दावा किया था। वो पटेल के काफी करीबी माने जाते हैं। इसके अलावा ओबीसी एससी एसटी एकता मंच के नेता अल्पेश ठाकोर और दलितों के खिलाफ होने वाले उत्पीड़न की आवाज उठाने वाले जिग्नेश मेवानी को भी कांग्रेस की तरफ से साथ आने का निमंत्रण दिया गया है। इस ऐलान के साथ ही सोलंकी ने ये भी कहा कि चुनाव के लिए सभी विकल्प खुले हैं। उन्होंने बताया कि जो नेता कांग्रेस के सिंबल पर चुनाव लड़ना चाहते हैं, उनका भी स्वागत है। साथ ही अगर वो स्वतंत्र रूप से चुनाव में जाना चाहते हैं तो कांग्रेस उन्हें समर्थन देने के लिए तैयार है। कांग्रेस के इस ऐलान से कुछ घंटों पहले ही पाटीदार नेता हार्दिक पटेल ने ट्विटर पर चुनाव न लड़ने का ऐलान किया था। उन्होंने ट्वीट में लिखा, मुझे चुनाव नहीं लड़ना और चुनाव लड़ने का हमारा स्वार्थ भी नहीं है। हमें अधिकार चाहिए और न्याय भी। हम अहंकार के सामने लड़ रहे हैं, जीत हमारी होगी। हार्दिक एक लीडिंग न्यूज चैनल के मंच पर भी ये ऐलान कर चुके हैं। उन्होंने एक टीवी न्यूज चैनल के प्रोग्राम में उम्र कम होने का हवाला देते हुए चुनाव न लड़ने की बात कही थी। कांग्रेस का ये ऐलान ऐसे वक्त में किया गया जब 23 अक्टूबर को ओबीसी एससी एसटी एकता मंच के संयोजक अल्पेश ठाकोर की अहमदाबाद में रैली होने वाली है। इस रैली को जनादेश सम्मेलन का नाम दिया गया है। गुजरात के चुनावी रण में ओबीसी वोटों का कितना महत्व है, ये इसी से साफ है कि राज्य में चौवन फीसदी ओबीसी यानी अति पिछड़े वर्ग की आबादी है। यही वजह है कि अल्पेश चुनावी चौसर पर अपने दांव बहुत चतुराई से चल रहे हैं। अल्पेश दावा कर रहे हैं कि इस रैली में पाँच लाख से ज्यादा लोग हिस्सा लेंगे। अल्पेश इसी रैली में गुजरात विधानसभा चुनाव के लिए अपनी रणनीति की घोषणा करेंगे। दरअसल अल्पेश सार्वजनिक मंचों से BJP को हराने की हर मुमकिन कोशिश की घोषणा कर चुके हैं। वहीं पाटीदारों की आरक्षण मांग पूरी न होने से नाराज चल रहे पाटीदार नेता हार्दिक पटेल भी BJP के खिलाफ खुलेआम मोर्चा खोल चुके हैं। दूसरी तरफ जिग्नेश मेवानी गुजरात में दलितों पर उत्पीड़न के खिलाफ मुखर होकर सामने आए हैं। ऐसे में ये तीनों युवा नेता सीधे तौर पर BJP के लिए चुनौती बने हुए हैं। यही वजह है कि कांग्रेस अलग-अलग जातीय समीकरणों का समर्थन रखने वाले इन युवा नेताओं को साथ लाकर गुजरात में 22 साल के सूखे को खत्म करने की रणनीति पर काम कर रही है।